हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि angel one app से आप लोग को ट्रेडिंग कैसे करना है और साथ ही साथ अपना stop loss order कैसे लगाना है। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। पहले मैं आपको ऑर्डर लगा के सिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको stop loss order लगा के बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको stop loss order cancel कैसे करते हैं ये बताऊंगा, उसके बाद मैं यहाँ से एग्जिट कैसे होते हैं ये बता दूंगा। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो पे आप लोग को अंत तक बने रहना है। और दूसरी चीज़, अगर आप लोग angel one app से अभी तक अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं कराए हैं तो आप जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक क्लिक करिए, अकाउंट ओपन करिए और angel one app से अपना ट्रेडिंग का जर्नी स्टार्ट करिए। ओके, तो अब मैं ये मान करके चलता हूँ कि आप लोग angel one app से अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा चुके हैं। अब आप लोग यहाँ से ट्रेडिंग करने के लिए एकदम रेडी हैं। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल सर्च बार पे जाना है। गाइस ये देख पा रहे हैं टॉप पे आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसी सर्च बार पे जाना है और आपको स्टॉक सर्च कर देना है जिस पर आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं। ठीक है, तो हम सिंपल इसी ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ आपको सर्च फॉर ए कंपनी और ए स्टॉक ऐसा लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको कंपनी को सर्च कर देना है जिस पे आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं। ठीक है, तो अभी हम गाइस टाटा स्टील पे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, तो हम यहाँ सिंपल टाटा स्टील सर्च कर देंगे और ये जो पहले नंबर की कंपनी आएगी ना, उसी को आपको सिंपल क्लिक करना है और उसी पर ट्रेडिंग करना है। ये पहले नंबर की कंपनी, ठीक है, तो हमने सिंपल इसको क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये नीचे पे बाय और सेल का ऑप्शन आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। तो हमारा व्यू है गाइस बाइंग के साइड का, हमको ऐसा लग रहा है ये स्टॉक कंटिन्यू ऊपर जाना चाहती है, तो हम क्या करेंगे, सिंपल ये बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे। अगर आपको ऐसा लगेगा आपका स्टॉक नीचे गिरना चाहती है, है ना, कंटिन्यू नीचे गिरना चाहती है, तो आप लोग सेल के ऑप्शंस को भी क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अभी हमको ऐसा लग रहा है ये स्टॉक ऊपर जाना चाहती है, तो हम सिंपल बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे। तो ये हमने बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। बाय के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको सिंपल इंट्राडे के ऑप्शंस को क्लिक करना है, यहाँ आपको क्वांटिटी ऐड कर देना है, यहाँ आपको मार्केट ऐड कर देना है and simple place buy order के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो चलिए हम सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप करते हैं। तो यहाँ हमने इंट्राडे सेलेक्ट कर दिया, नंबर ऑफ शेयर हम अभी चीज़ें सीख रहे हैं इसलिए हम सिंपल एक क्वांटिटी या एक शेयर के साथ ट्रेड करने के लिए जाएंगे। उसके बाद यहाँ आपको मार्केट सेलेक्ट कर देना है, प्लेस बाय ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं आपको ऑर्डर मार्केट पे प्लेस हो चुका है, आपका प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ चलना शुरू हो चुका है। आप कितने क्वांटिटी के साथ ट्रेड किए हैं, देखिए आप एक क्वांटिटी के साथ ट्रेड किए हैं, आप एक सौ अंठावन रुपये सत्रह पैसे के रेंज पे एंट्री किए हैं। अभी इसका प्राइस चल रहा है एक सौ अंठावन रुपये सोलह पैसे, एक सौ अंठावन रुपये बीस पैसे, है ना। आप एक सौ अंठावन रुपये के रेंज पे एंट्री किए हैं। सिंपल सा फंडा है, अगर आपके रेंज से प्राइस बढ़ेगी तो आपको प्रॉफिट होगा, आपके रेंज से प्राइस घटेगी तो आपको लॉस होगा, तो लॉस आपका बड़ा हो सकता है। तो इसी बड़े लॉस से बचने के लिए हम क्या करते हैं, अपना stop loss order लगाते हैं। तो हम लगभग लगभग एक सौ छप्पन रुपये के रेंज पे अपना stop loss order लगाना चाहते हैं। तो वो कैसे लगाएंगे, तो जो आपका ये प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है ना, उसी को सिंपल आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपको दिखाई दे रहा होगा एक ऑप्शन stop loss order का, बस इसी ऑप्शन को क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको अपना ट्रिगर प्राइस या अपना stop loss order price add कर देना है। तो जैसे कि हमने कहा था एक सौ छप्पन के रेंज पे अपना stop loss order लगाना है, तो ये हमने एक सौ छप्पन यहाँ ऐड कर दिया। और ये आपका लिमिट प्राइस बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा, इसको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे लिमिट ही रहेगा। प्लेस सेल ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, ठीक है। आपका stop loss order लग जाएगा। ये आप देख पा रहे हैं आपका stop loss order भी लग गया। एक सौ छप्पन रुपये के रेंज पे आपका ट्रिगर प्राइस या आपका stop loss order price market पे लग चुका है, ये आप देख पा रहे हैं। और आपका प्रॉफिट एंड लॉस आपका पोजीशंस पे शो कर रहा है, ऑर्डर्स पे आपका है ना, यहीं पे देख पा रहे हैं पोजीशंस पे आपका प्रॉफिट एंड लॉस, ऑर्डर्स पे आपका stop loss order, ठीक है। अगर ऑर्डर को क्लिक करेंगे तो आपका stop loss order शो करेगा, पोजीशंस को क्लिक करेंगे तो आपका प्रॉफिट एंड लॉस शो करेगा। अब लेट सपोज आपको यहाँ से एग्जिट होना है तो आपको एक काम करना पड़ेगा, पहले तो आपको ऑर्डर पे आना है, है ना, ये ऑर्डर पे, और यहाँ आपको अपना stop loss order कैंसिल करना पड़ेगा। ये काम करना ही पड़ेगा तभी आप एग्जिट हो पाएंगे, ठीक है। तो आपको सिंपल इसी को क्लिक कर देना है, आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको सिंपल कैंसिल ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक करना है, यस के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, आपका stop loss order कैंसिल हो जाएगा। अब आपको वापस से पोजीशंस पे आना है, है ना, ये पोजीशंस पे आना है। अभी आप देख पा रहे हैं आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलना शुरू हो चुका है, चल रहा है, आपको प्रॉफिट भी दिखाई दे रहा है। अब आपको लेट सपोज यहाँ से एग्जिट होना है तो आप कैसे होंगे, आपको सिंपल इसी को क्लिक करना है, एग्जिट के ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद आपको ये मार्केट के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सिंपल एग्जिट के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। आप यहाँ से बाहर हो गए हैं, ठीक है। और आपका प्रॉफिट एंड लॉस भी क्लोज हो गया एंड आपको कुछ प्रॉफिट भी हो गया। तो angel one app से ना stop loss order लगाने का और ट्रेडिंग करने का प्रोसेस ये है, ओके। और गाइस मैं इसी टाइप का वीडियोस बनाते रहता हूँ और अगर आप लोग इस टाइप के वीडियोस देखते हैं तो हमारे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें, ओके। चलिए guys, bye bye, take care, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए बाय।